प्रेम विभाकी तो लड़की ने सीधे सीधे कह दिया कि मैंने जो शादी है वो अपनी मर्जी से की अब लड़की क्योंकि वालिक थी और उसने ये भी कहा कि हम दोनों के बीट शादी हो चुकी है कंसेंश्वल शादी है ऐसा नहीं है कि कुछ दबाव मेरे उपर डाला गया है या धर्म परिवर्तन को लेकर के किसी तरह की कोई बातचीत है ये सब परजी वाड़ा ऐसा कुछ भी नहीं का कहा ये गया कि मैं आपको पूरी के पूरी कहानी बता दू युवति ने कोट में पेश होकर जज के सामने खुद को बालिक बताया 13 दिसंबर को अपने घर से फरार ये दोनों हो गए थे रिशिकेश के एक मंदिर में शादी की और युवक के परिजन ने भी युवति को सुईकार कर लिया है परिवार के लोग शादी की पार्टी की तैयारियों में जुटे हैं बीच ये सारी की सारी विवाद वाली खबर सामने निकल कर आती है लेकिन इसके बाद ही ये सारे के सारे जो हैं सबूत पेश कर दिये जाते हैं युवति को पती के घर जाने के आदेश दे दिये जाते हैं और फिलहाल योग के परिवार ने भी युक्ति को सुईकार कर लिया है और जैसे माने आपको बताया कि परिवार के लोग तो इस गफलत से बहुत दूर थे कि इनके उपर कोई ऐसा मामला आएगा और इसलिए वो तो पार्टी की तैयारिया करने में जूटे थे आपको बता दूँ कि हिंदू संगठनों ने भी हंगामा किया था और मामला दो संप्रदायों से जुड़ा होने के कारण घटना के चलते दोनों ही परिवारों में हड़कम मच गया था लेकिन फिलाल जो है कोट में जो कोट ने सीधे तोर पर कहा है कि पती के घर भीज़ दो क्योंकि मामला वालिक लड़की का है कंसेंश्वल है किसी तरह कोई दबाब नहीं है लड़की खुशी खुशी लड़के के घर जाना चाहती है तो प्रेम विवा है इसलिए बाकी लोगों को हंगामा करने दीजे हंगामा इतना ना हो जाए कि कि किसी को कोई दिक्कत आए बोल रहे हैं तो बोलने दीजे किसी तरह की कोई तोड़ फोड की चीज़े कहीं से सामने निकल कर नहीं आनी चाहिए इसलिए अब पूरी चीज़े से टल दो चुकी है इस वीडियो को देखने के लिए अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिए